दोस्तो आज दिस वीडियो रिपोर्ट विच चैनल रितेश लखियान फ्लाग्ड उत्ते मैं गाल करांगा उस स्यासी विवाद उत्ते जो कि कि आम आदमी पार्टी दे विदायका नों तोडन दी डल बदलन दी ते बीजेपी विच शामल हों दी पेश कश किती जा रही है पैसा करोणा करोणा रपया उना नों दिते जान दियां ओफर्स दिती आ गयाने अजेहे तकरीबन ग्यारा विदायका ना वी एक अजेही शिका करानले तकरीबन पौने चोदां सो करोड रपे दी काली जड़ी कमाई है या काली जड़ा तन है उस नों अरेंज करके बीजेपी दी लीडर्शिप आम आदमी पार्टी दे मलेज दी खरीदो फ्रोग दे विच इनवार्ड है लेगिन बात दे विच जड़ी शिकाय दिती गई है जिस सुते के FIR दर्ज कर लेज़ा पंजाब दे मुहाली दे विच ए FIR दर्ज किती गई है ते FIR दी परताल पंजाब दा विजलन्स ब्यूरो करेगा अप आये मन के चलिए कि देश दे विच यानि कि पारत दे विच इशाए दर पहला आजेहा केस होएगा जिस वि आदमी पार्टी दावा ए भी है कि उना ने अपनी इस शिकायत नालनाल कई अजे ही आं ऑडियो रिकॉर्डिंग्स दित्या ने कि कि टेली फोन दिया रिकॉर्डिंग्स ने जिसी सुच अजे है लोका दी गलबात वह ay जोगी आम आदमी पार्टी दे विदायकá दे नाल आ続 दे बाजी कर रहे है गेने, सो क्योंकि पब्लिक सर्वेंट एक विदायक नू रिश्पत देन दा केस जड़ा है, ओ विजलनस ब्यूरो नहीं हैंडल करना हूंदा है, सो एक F.I.R. इस केस दे बिच दर्ज कर ली गई है, हलाकि F.I.R. दे एक्जैक जड़े कॉंटेंट्स ने ओ पब्लिक डोमेन दे विचे सामने नहीं आए ने, लेकिन आम आदमी पार्टी दे इना लीडरा दे दावे दे विचे किनना दम है, इना दे इल्जामा दे विचे सच्चाई किनिक है, एस दी परोसे योगी ता हमेशा ही सवालना दे, केरे हिट एस वास्ते रहेगी क्यों मुख मंतरी पगवानतमान अपने सेथ मंतरी नो परष्टा चार दे संगीन इल्जाम लाके काड़ दन देने, मीडिया देगे टीवी देगे कहन देने कि उना को लजे है, कॉन्फिडेंशल प्रूफ ने, ऐसे क्लिंचिंग एविडेंस ने, जिना नो खुद सेथ मंतरी वि दायका देनाल, विजे सिंगला को मदे फिर दे नजार आये कदे भी उनाने एचीज मनी नी कि मुख मंतरी दे सामने उनाने अपने खिलाप कोई अजे ही आउडियो रिकॉर्डिंग वगेरा उस नो इल्जाम नो कबूल किता, सो अजे ही इस दिती दे भी जे दो मुख मंतर यह टेलीफून दे रिकॉर्डिंग वगेरा दिती हैं गईयाने यह जे ही पार्टी है ते उडियो लीडर्शिप है जिसने ता सबाद चार सौ लोग करना दी सुरुख्या देनाल खिलवार करता सी, क्लासिफाइड सूचना नो पबलिक डोमेन दे विच सिफ अपनी वावा करना है क्योंकि पबलिक रिप्रेजेंटेटिव ते विदायकान दूर रिश्वत देन या उना दी खरीदो फरोगता है मामला है सिदे तरिके नाले विचिलनस ब्यूरो दे ही डोमेन दे हेट आनदा है आनवाले दिना दे विच एक आरवाई भी होएगी इस दी तफ्तीश भी होएगी वेख दे हैं केड़े सबूत या केड़ी जिडियां क्रेडिबल पीस ओफ एविदेंस है इने जो की सामने ले आते जा सकते ने लेकिन एथे मुद्दा आम आदमी पार्टी दी क्रेडिबिलिटी ते परमानिकता ते उत्ते उठन वाले सवालना दाता है ही लेक होजएं के पार्टी जंता-पार्टी, पार्ट दी विच हाकम सियासी पार्टी तिर उस दा अपना वतीरा वी टे कुछ सालाँ दी विच रहा की है ता फिर रहेंज लागडा है कि जे इल्जाम लागरे ने ता उन दी विच कुछ न कुछ था सचाई पिछे जरूर हो सकती ह बीजेपी ओ पार्टी है जिसने की देश दे कई राजजान दे विचे बीते तकरीबन 4-5 साला दे विचे कई चलदियां होई यां चंगियां पड़ियां सरकारानों गेरता सिर्फ इस मकसद दे नाल की ब्यादा बीजेपी दी सरकार उस राजज दे विचे काबस हो जाए या फिर कांगर्स दियां सरकारानों गिरापता जाए सो जिस पार्टी दी मानसिकता ही देश दे कई सूबयानों कांगर्स मुक्त करन दी रही होवे या फिर विरोधी तेर मजबूत विरोधी दीर खड़ी ना हो सके किसी सूबय दे विचे जेड़ी पार्टी एस इरादे दे नाल जमहुरियत दे विचे एस तरीकी दी जोड़ टोड कारदी पई होवे एंटी डिफेक्शन नौदी तज्य उड़ारी होवे शरयाम विदायका नी खरीदो फोरोग ता जेड़े सलसले हैंगे बेशक अदालतां दे विच परूम नहीं हुपांदे लेकिन इस सारी दी सारी तस्वीरां साड़े सामने रही है ने पारते व वाले डेड़ दो साला दे विच बीजे पी ने पूरा जोर लाता कि राजस्थान मद परदेश दे विच सरकारां गेरियां जाना क्यों कांगर्स दिन सरकारां बढ़ियां सी राजस्थान दे विचो कामयार नहीं हो पाए लेकिन मद परदेश दे विच कमल नात दी चड़ सरकार सी जो कि कमफर्टेबल मैज़ोरीटी देनाल बढ़ी हुए सरकार सी कोई एदर उदरो समर्थन नी सी उसने लेया लेकिन ओस सरकार नो भी गेरता गया दो दर्जन दे आसपास विदायका ने बैठे बैठे इस्तीफा देता कमल नातनों हथा पैना दी पैगी मौका ही न पार्ती जन्ता पार्टी दी मदद देनाल किस तरीके नाल एकनाज चिंदे नो मुक मंतरी बनाया जान्दा है उद्दव ठाकरे दी शिव सैना दे विच बागी खड़े किते जान्दे ने ओना तो समर्थन वापस दो आया जान्दा है ते पार्ती जन्ता पार्टी दी पारतिजंथा पार्टी जन्तापाटी देश सब्सक्राइब करना एक तो अधे अठी नाल जोड़ ले गए शर्याम एंटी डिफेक्शन लाओ दियां तजियां जेडियां है देश देविच एक तो बाद एक पार्ती जनता पार्टी उडान दी आ रही है सो जदो इना सारे केसिज नो अपा वेख दे हैं समझ दे अनलाइज कर दे हैं ता समझ यह आंदा है कि BJP दा मकसद एही है कि हर राज देविच ओस दी या ओस बल्लो समर्थित सरकार होवे फेडरल स्ट्रक्चर देविच जिस तहर की स्टेट जेड़े हैगेने और यूनिट्स ओफ फेडरेशन हैगेने उन्हा देविच किसी भी पार्टी दी सरकार हो सकती है देख चंगा कोपरेटिव फेडरलिजम दा स्ट्रक्चर होवे अलग अलग पार्टी दी सरकारां भी हों ता भी कठे लेके देशनों के तुर पाण उस मॉडल दे विच बीजेपी ता विश्वास ही नहीं है 2014 विच नरेंदर मोदी दी सरकार बाण देया ही कॉंग्रस मुक्त पारत दा नारा जड़ा सी देटा गया सी जो की देश दी डेमोक्रेसी ली जम्हूरियत ली एक बहुत ही मंद पागा नारा सी एक बहुत ही माडा ट्रेंड सी जड़ो किसी देश देवी जो विरोधी तेरनू खतम करना ही एक सियासी तेरदा तेखास कर सकता तेरदा मकसद होवे ता फिर अंजामे गुलस्ता क्या होगा ए थोड़े सामने है लेकिन आज जिदों आप आप आपरेशन लोटस जिस दी चर्चा पंजाब देश सियासी सरकल देविच हलचल दे रूप पिच उपर दी पई है सानुए जिरू समगना चाहिदा कि देश दे अलाग अलाग राजजान देविच जिमें सरकारां गेरियां जारियां ने जिमें विदायिकान धी खरीदो फुरोग किती जादी है हॉस्टेडिंग हुनी है तोड़ फुर किती जा रही है ओ समभव की में हो पा रही है कि साथे देश देविच कोई anti-defection law ना दी चीज है ते जे एक कानून है ता फिर एस कानून दे हुंदया होया तकरीबन साथे तिन तो चार दहाक के दाएक एतिहास है anti-defection law दा एक जड़ा विदायक है लेजिसलेटर है चुनया होया नमायंदा है जे अपनी side switch कारदा है एक पार्टी तो दूसरी पार्टी भी शामल होंदा है और disqualify किता जा सकता है और इस तरीके दे डाल बदल दा जड़ा सियासी कल्चर है जो की 80s दे विच मिड-80s ता का पारत दे क गई राजजान दे विच सियासी अस्थरता पोलिटिकल इंस्टेबिलिटी नो लगातार जरम दे रहा सी उस ट्रेंड नो रोक्या जान्दा ताहीं करके 10th schedule इंट्रिडूस कराया गया एंटी डिफेक्शन कानून ले आंदा गया 20 सालावाद 2034 दे विच सुप्रीम कोट न कुछनून निखार के सामने ले आंदा पारत एंटी डिफेक्शन लाई कजेहा कानून है जो की अपनी डिफाइंस दे विच अपनी इंफ्रिंजमेंट दे विच ज़्यादा उपजर्ब किता जान्दा है खास करके उना स्तितियां दे विच जदों की एक फ्रेजाइल कमी है देखो पंजाब दे विच होवे है किसी होर सूबे दे विच ए नौबती की वांदी है कि विदायका या चुने होए नुमायंदयानों खरीदों फरोख्त को रंदा जिकर भी होवे जदों की देश दे विच सुप्रीम कोर्ट ने भी चीज उस परस कारता है उना थे म प्रवेत उन्हों क्लीर कार देना चांबना हां कि किसी भी पार्टी नों चाट के कोई विदायक लेजिसलेटर दूसरी पार्टी भी शामल नहीं हो सकता यह देश दा एंटी डिफेक्शन लौ है लेकिन इसले बावजूदे साब कुछ हो रहा है उन्हें एंटी है उस दे विच भी पार्टी पॉलिटिक सुप्रीम है यानि कि पार्टी संगठन जड़ा है पुलिटिकल पार्टी जड़ी है उस दा परदान उस दी हाई कमांड उस दे जड़े ऑफिस बीरस ने ओना दी सहमती होवे तो फेर जड़ा विदायक मंडल है लेजिसलेचर या विदायक दूसरी पार्टी दे विच शामल नहीं हो सकते लेकि एक एक आनू 2003 ते चार तो देश दे विच लागू है लेकि तुसी पिछले तेन चार साला दे मैं कई केस तो ड़े सामने राखते हैं कि महरास्ट्रा दास्ता है तो नो मद्परदेश दे विच होया आते आग गोवा दे विच दो दिन पहला की होया है वालेशन हो रही है एंटी, टिफेक्शन, लौदी ते साब तो बटा जड़ाक जड़ी कमजोरी है ओ कित्थे आन दी है कमजोरी सिर्फ एप्लिकेशन दे उत्थे आन दी है कि कानून बड़ा स्पष्ठ है कि एस तरीके दना विद टुट नहीं सकते, एक दूसरी पार्टी है दे विच खेमें नहीं बदल सकते, मर्जर हो सकते ने ओदे लेवी पार्टी दी जथे बंदी ती सेमती चाहिए है, सिर्फ विदायक मंडल बैठ के फैसना लेल वे ए संबब नहीं है, जे पिछे पार्टी दा परदान औस दी ज ही लगना है, इस तरीके दा एक बहुती स्ट्रॉंग स्ट्रक्चर पार्टी पार्टी पॉलिटिक्स नो बड़ी ज़्यादा एहमें दिती गही है, एंटी डिफेक्शन लौ दे तहत, लेकिन दिक्कत थे आन दिया है, जदों की एक पूरा पूरा फैसला, स्पीकर दे हाथ चाड़ता जानता है, हुँझ जड़ा भी स्पीकर पॉइंट किता जानता है, ओ स्राजनेतिक पार्टी स्यासी तेरवल्लों ही चुने आ गया स्पीकर हुनता है, जिसनों एक जज़नी कूर्सी ते बठाता जानता है, जदों कोई विदायक या लेजिसलेटर अपना खेमा बदल दा, अपनी पार्टी बदल दा है, उस लेजिस्लेटर नो डिस्क्वालिफाई करन ली, नोटिस देके एक प्रोसेस देता है, तो उसनों सस्पेंड करना होंदा है, बात दे बीच उसनों डिस्क्वालिफाई करना होंदा है, इस दे एक प्रॉपर प्रोसीजर है, लेकि यस डिस्क्वालिफिकेशन दे उत्ते फैसला स्पीकर ने किन्य समय देविच लहना है उसनी मेद की है इस उते कोई भी फैसला क्लियर नहीं है हलाकि Supreme Court ने हमने लागए जज्मेंट स्विच क्या है कि स्पीकर समय रहन दिया ही छेती तो छेती अपने फैसले चूनाण क्योंक मेंबर ने अपनी पार्टी बदली, विदायक ने अपनी पार्टी खेमा बदल लिया, उस बग स्पीकर अपनी जड़ी सियासी पार्टी तो कमांड लेके, इशारा लेके ही कोई फैसला सुनाएगा, ते अक्सर बहुत से जहें केसिस रहे ने, जिना तहट की स्पीकर जहें फ सरकार दी टर्म खतम हो चुकी होंदी है, तेनियोर खतम हो चुका होंदा है, पूरा दा पूरा जेड़ा परपस है, एंटी डिफेक्शन लौदा ओर डिफीट हो चुका होंदा है, उन एस पॉइंट नो समझान दी, मैं थो नो दो एक्जामपल दांगा, पहला एक्जामप दी अलाग जेडी पार्टी बनी सी, कॉंग्रस तो टुटके विदायक उथे गए सी, उना दे पांच विदायका नो अपने नाल रला ला ला जान दा है, एंटी डिफेक्शन लौ दी उलंगना कारके, कुल्दी बिश्नोई इकल्ले जेड़े परदान होंदेने है, रेना ज लाए कि 2014 तक उस समय तक उसने उसने फैसला है नहीं सुनाया, ते जदो फैसला सुनाया गया, उस दे विच उना विदायकां दी इस दल बदल नू सही पाया गया, बाद दे विच उसनों हाई कोड दे चनौती दिती गी, जिते कुल्दी बिश्नोई दा कानूनी पाख जित इस दी थी थे बिल्कुल उलट महराष्टा दे विच दो महीने पहला की होंदा है, बागी जड़े विदायक होंदे ने शिव साना दे उना नू स्पीकर वलो नोटिस दिता जाना होंदा है, जिस तो बाद उना दी डिस्क्वालिफिकेशन दा जड़ा प्रोसेस है, उसनों अगे तोर ना होंदा है, लेकिने बागी विदायक सुप्रीम कोट खड़े हो जान दे ने जाके सुप्रीम कोट वलो रहा देती जान दिया थे इना दर जड़ा नोटिस पीरिड है, उस दा जड़ा समा है वो दाता जाना है, दो दिन तो बादा के शायद 12 या 15 दिन करता ग यह थे खतम हो गया, तो दो अलग अलग सिनारियो है कि ने, क्योंकि स्पीकर दी डिस्क्रिशन है गी है, हर्याना दे बीच स्पीकर ने उस फैसले नो लंका के रख्या, और नई सी चांदा की इस फैसले नो कई सालना तक दिता जाए, जाता को पेंदर सिंग हुंटा दी सर का के रख्या, लेकिन माराश्टा दे भी जे स्पीकर समय सिर कारवाई चांदा सी, एस तिथी दे बीच सुप्रीम कोट ने इना विदायका नो इक फायदा देता थे, उस एंटी डिफेक्शन लौ दे माइने ही खतम हो गए, हलांकि हाई कोट ते सुप्रीम कोट स्पीकर द फैसले तो पहला इंटरफेर नहीं कर सकते, तो आप आए क्या सकते हैं कि साड़े देश दा जड़ा एंटी डिफेक्शन लौ है, ओ कानून एड़ा कमजोर नहीं, लेकिन जड़ो सतही पद्र उत्ते उस दी अप्लिकेशन दा समान दा है, जड़े लोकां दे उत्ते जिम्म पाईया नहीं हुंदी हैं, डिलेज हुंदे ने, देर लाती जान दी है, फैसले सुलाई नहीं जान दे, ते जे कदे अजही इस्तित्थी आए भी, क्योंकि सारदे सारे केस, जिन्दे भी डिफेक्शन हुंदे ने देश दे विच अलाग अलाग सूबे दे भी जिरो सरकार हुंदे ने, तब तक उना फैसले हैं दा कोई माइना नहीं बाच्दा, क्योंकि सरकारा अपनी टर्म हड़ा चुकियां हुंदे ने, तो कोई ज़्यादा मकसद उसना बाच्दा नी, एही कारण है कि पार्ती जनता पार्टी बरगियां, पार्टियां खुलके इना डिफेक सरकारा स्थिर ना हुरै पान, स्टेबिलिटी उना ते ना आ पाए ते, जित्थे भी संबभ हो पाए सरकारा नू गिरवात ता जाए, खास करके उना राजान दे भी जित्थे की पार्ती जनता पार्टी सरकार बनान दी, या किसी होर तिर्दे नाल रल के सरकार बनान दी प कोशिश कर दी पर यह भी बॉर्डर स्टेट दे विच एक बहुत बड़ा जोखिम के इंदर सरकार चुक्री हो सक दिया है जदो बानवे विरायका दी एक एपसुलूट मिजोर्टी देनल आई सरकार नूँ इस तरीके नल डी स्टेबलाइज करन दी कोशिश कोई पार्टी का रही होँए ओभी के इंदर दी हाकम पार्टी का रही होँए एथे ए समझ पाना थोड़ा मुश्कल हो जानदा है कि केडी पार्टी दे केडी तेरदेनाल राण के पंजाब दे बिच सरकार बारती जनता पार्टी बनाना चाहेगी आम आदमी पार्टी दी सरकार नूँ डी सकन काली दल देना लोन दी पाई वालता है कांगरस तो जड़ी एलर्जी बीजे पी दी है ओ साठे सामने के चाहा सिनारियों पेश कार दिया जित्ते की समझ मिशता हैं आंदा कि या ता सारे सारे जिमें किया जा रहा है कि पचविंजा विदायका ली पौने चौदान सौ करो जड़ी तो धली पंजाब देविच मचाएगी ए चीज़ भी कुछ हजम होन वाली गालबात नहीं है लेकिन नेवर्दलेस बीजेपी देश पार देविच रहा है जोना दा वतीरा रहा है फेडरल टांचे संगी जड़ी जड़ीयां करना कीमता दा जड़ा कान पिछले कु किसी भी राज देविच अपनी सरकार बनाई है एसाड़ा जमूरी हाख है डेमोकरेटिक राइट है लेकिन किसी सरकार नों डी स्टेबलाइज करके उना दे विदायका नों एंटी डिफेक्शन लौ दे उलंगना दे विच अपने नाल रडा के जे तुसी काम कर दे पाए जिनने बात दे विच अदालता दे विच इना केसा ने गिरना ही गिरना है अदालता दे विच एस पक नों कदे भी सही नहीं मनना जाएगा क्योंकि एसेंशली किसी भी पार्टी तो विदायका नों अपनी पार्टी दे विच रडाया ही नहीं जा सकदा मर्जर दा कानून दे बिच नहीं है ले देके जे कुछ है ता उस्पीकर दे हाथ दा वो डीले है स्पीकर इस केस नो लटका दन दा है अदालता दे बिच जाता केस पहुझने तब तक सरकारां दी टेने और खतम हो चुकी हों दी है उस तो बाद जड़े फैसले जड़े टिप पनियां जिडियां स्ट्रिक्चर जे आउंदे भी होंगे उन अदा कुछ जादा माइना ही नहीं बाच्टा सो अजेही पार्टी जिस दा ट्रैक रेकर्ड एड़ा पूर है जे पंजाब दे भी चोसोते इल्जाम लाग रहे हैं जिम्मेवारी बीजेपी दी भी बढ़नेगी की पंजाब दी एस ओपरेशन लोटस दी गालबात उनों सबजना जरूरी सी तो मैं आस करना कि एस पूरे दे पूरे कानूं ते इस दी जड़ी बेसिक कमी है यानि कि स्पीकर दे हाथ पूरी दी पूरी ताकत देती गई है उस देले कोई टाइम फ्रेम सेट नहीं किता गया ह स्पीकर अपने आप दे विच एक सियासी बंदा हुंदा है तोड़ी जान कर लिया थे भी वादा कारणा कि 2002 दे भी सुप्रीम कोट दा एक फैसला है जिस पिसकी सुप्रीम कोट ने ए सला देती सरकार नों की एक फैसले जड़े है गने यानिकि किसी भी विदायक चुने इस कौलिफिकेशन उस दी मेंबर्शिप नों रद करन दा फैसला दाल बदल कानून दे दारे दे विच पैंड वैली जड़ी कारवाई है उसनों स्पिकर उस उते फैसला ना लवे बलकि सुप्रीम कोट या हाई कोट दा कोई रिटायर जाज या चीफ जस्टेस उस दा जो कि अजे हे केसा दी एंटी डिफेक्शन लौ दे होते फैसले एक चंगा रेलेबेंट सजेशन है लेकिन मैंनों नहीं लगता भी सरकारा सुहिर्द ने क्योंकि जे एस तरीके दे ट्राइबूनल ते एस तरीके दे कमिशन बढ़ने शुरू हो गे जिनाने सही फैसले सही समय उत्ते देने चुरू कारते तब फिर विदायका दी खरीदो फ्रोकते दुजी यादि की विरुद्धी पार्टिया दी सरकारा नू राजजान दे विच सुब्यान दे विच गेरन दा जड़ा कामकाज है ओक बे नेपरे चड़ेगा सीरे चड़ेगा तो एक बहुत ही म नहीं साड़ियां सरकारां गंबीर हैगियाने इना मुद्धियां दे जेड़े भी रिफॉर्म्स हैगियाने जेड़े भी बदला हैगियाने उना होते कोई गाल करनों त्यार नहीं ते सूरत आल एई है कि ऑपरेशन लोटस भी कई राजाने विच हो चुका है पंजाब दे के चैरी विच पेज करेगी सिर्फ इल्जामा देना गालबात नहीं बाननी एड़ा सेम पॉइंटे टाइम बीजे भी एड़े सौके तरीक की नहीं नहीं कह सकती कि शराब टे एक साइज दी नीती तो तह जड़ा केरा प्या होया है आम आदमी पार्टी दी सरकार नों दिल करने पहने ने आज दी कालबात नी की सी मैं चांदा सी की एंटी डिफेक्शन लौ दी रॉष्णी देवी चापा इस ओपरेशन लोटस दी चर्चा जड़ी पंजाब इच्छडी हुई है एस दी चर्चा करिया आसका रंगा ठीक लगी होई की रिपोर्ट बहुत बहुत आ